नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Objective Center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट 2020 जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था ITI fitter 2nd year का, यहाँ पर देख सकते हैं fitter 2nd year का ही हमारा, ठीक। तो उसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक। तो ये हमारा ITI fitter 2nd year का ऑफिशियल question paper है। अब देखिए यहाँ पर जो पिछले साल का exam pattern था उसके बारे में अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर आपका ट्रेड थ्योरी से जो क्वेश्चन पूछा गया था 40 क्वेश्चन पूछा गया था, और जो वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से क्वेश्चन पूछा गया था वह 20 क्वेश्चन पूछा गया था। टोटल मिला के आपका 60 क्वेश्चन पूछा गया था। लेकिन इस बार आपका exam pattern चेंज हो चुका है। जो भी आपका 2nd year है उसमें जो ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चन पूछे जाएंगे वह 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे ट्रेड थ्योरी के। वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंसेस से 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और इस बार आपसे Employability Skills से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसमें आपके 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस तरह से आपका exam pattern होने वाला है fitter 2nd year में, ठीक। अब देखिए किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, आइए इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने और भी वीडियो डाल रखा है fitter 2nd year का। सब में अंतर क्या है कि देखिए जो भी आपका सेट तैयार किया गया था पिछले साल इलेक्ट्रिसी सॉरी fitter का, उसमें क्या था कि आपका 5 सेट तैयार किया गया था fitter से, ठीक। और सब में लगभग लगभग सेम क्वेश्चन थे, सिर्फ 10 से 15 क्वेश्चन ऐसे थे जो कि हर सेट में भिन्न भिन्न देखने को मिले थे। तो देखिए पिछला जो वीडियो हमने डाला है उसमें ज़्यादातर क्वेश्चन आपको इस वीडियो से सेम देखने को मिलेंगे, बस 10 से 15 क्वेश्चन आपको अलग देखने को मिलेंगे, डिफरेंट डिफरेंट। तो आप लोग देख सकते हैं इसे, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए what is the name of the screwdriver, ये जो स्क्रू ड्राइवर है इसका नाम क्या है? तो देखिए ये कहलाता है आपका ऑफसेट स्क्रू ड्राइवर, ठीक। तो देखिए दूसरा क्वेश्चन है, which material is use to clean the slip gauge. Slip gauge को साफ करने के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है? तो देखिए स्लिप गेज को साफ करने के लिए जो मटेरियल यूज किया जाता है वो रहता है हमारा कार्बन टेट्राक्लोराइड। अब देखिए यहाँ पर है, ये हो गया आपको कि स्लिप गेज को साफ करने के लिए हम लोग कार्बन टेट्राक्लोराइड का यूज करते हैं। अगला एक तीसरा number question, where is circular taper key used. कहाँ पर सर्कुलर टेपर की का प्रयोग किया जाता है? तो सर्कुलर, सर्कुलर टेपर की का जो प्रयोग करते हैं हम लोग लाइट ड्यूटी ट्रांसमिशन के लिए करते हैं, ठीक। चौथा क्वेश्चन यहाँ पर है, which file has a double cut on faces and single cut as edge. किस फाइल में फेस पर डबल कट और किनारों पर सिंगल कट होगा? वो रहता है आपका वार्डिंग फाइल। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, वार्डिंग फाइल।
पांचवा है यहाँ पर what is the method of surface hardening. Surface hardening का ये कौन सा विधि है? तो ये आपका है आपका पैक कार्बोराइजिंग। तो pack carburising option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। छठा क्वेश्चन है what is lead of multi starter thread. तो लीड यानी कि मल्टी स्टार्टर थ्रेड की जो लीड होती है वह क्या होती है? तो मल्टी स्टार्टर थ्रेड की जो लीड होती है वो रहता है आपका pitch into number of starter, pitch गुणे स्टार्टरों की संख्या। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सातवां question which material is to wash off the lapping plate after charging. किस सामग्री को चार्ज करने के बाद लैपिंग प्लेट को धोना है? तो ये आपका है केरोसिन। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, केरोसिन। आठवां क्वेश्चन है what is the purpose of key. कुंजी का उद्देश्य क्या है? तो यह है आपका टू ट्रांसमिट टार्क, टार्क को संचारित करना। नौवां क्वेश्चन है which is the abrasive used for lapping soft steel and non ferrous metal. किस अपघर्षक या अब्रेसिव का उपयोग नरम इस्पात और अलाव धातुओं के लैपिंग के लिए किया जाता है? ये आपका रहता है fused alumina. Option number D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है why the tempering process carried out in steel. Steel में टेम्परिंग प्रक्रिया क्यों की जाती है? तो देखिए स्टील में जो टेम्परिंग प्रक्रिया की जाती है to regulate the hardness and toughness, कठोरता और टफनेस को रेगुलेट करने के लिए किया जाता है। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है which type of bearing is designed to take axial thrust as well as radial load. किस प्रकार का बियरिंग अच्छी थ्रस्ट के साथ साथ रेडियल भार उठाने के लिए बनाया गया है? ये बनाया गया आपका एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग, ये बनाया गया है, ठीक, कि एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग प्रकार का बियरिंग अच्छी थ्रस्ट के साथ साथ रेडियल भार उठाने के लिए बनाया गया है। बारह नंबर क्वेश्चन है which bearing material has low coefficient of friction and high material cost. किस सामग्री में घर्षण एवं उच्च सामग्री लागत का कम सकुशल है? तो ये है आपका टेफलान। ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, टेफलान। तेरह नंबर क्वेश्चन है which bearing material is used for light loading and low speed application. Light loading और कम गति के एप्लीकेशन के लिए कौन सी बेयरिंग सामग्री का उपयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है कास्ट आयरन यानी कि ढलवा लोहे का। चौदह नंबर का क्वेश्चन है what is the name of the washer है। वाशर का नाम क्या है? तो ये जो वाशर नेम है ये आपका इंटरनल एंड एक्सटर्नल वाशर कहलाता है, आंतरिक एवं बाह्य वाशर कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा जो फिगर में दिख रहा है। अब यहाँ पर पंद्रह नंबर क्वेश्चन है what is the name of the part mark as X. यहाँ पर एक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है यह क्या कहलाता है? आपका बॉल सेपरेटिंग गेज कहलाता है। तो ball separating gauge option number D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सोलह नंबर का क्वेश्चन है which bearing material has poor thermal conductivity. किस बियरिंग की उसमें चालकता जो थर्मल कंडक्टिविटी है वह कम होती है? तो जो लेमिनेटेड फेनोलिक्स रहता है उस बियरिंग, उसकी ऊष्मीय चालकता कम होती है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर सत्रह number question, what is the name of the plumber tool to access और dismantle pipe of 50 M M to 150 M M diameter. 50 M M से 150 एम एम व्यास के पाइप को इकट्ठा या विघटित करने के लिए प्लम्बर टूल का नाम क्या है? तो ये आपका कहलाता है chain pipe wrench. Option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, चैन पाइप रिंच। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, which type of pipe joint take branch at 90 degree. किस प्रकार का पाइप ज्वाइंट 90 डिग्री पर ब्रांच बनाता है? तो ये बनाता है आपका concentric reducer. Concentric reducer option number D यहाँ, सॉरी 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 यहाँ पर आपका बी आंसर करेक्ट होगा, T branch. Which type of pipe joint take branch at 90 degree, तो जिस प्रकार का पाइप ज्वाइंट 90 डिग्री पर ब्रांच बनाता है वह हमारा टी ब्रांच रहता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, टी ब्रांच, ठीक, आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, what is the angle of deviation provided on elbow and bends in pipe work. Pipe के कार्यों में एल्बो और बेंड पर विचलन का कोण कितना होता है? तो ये होता है आपका 90 डिग्री और 45 डिग्री, 90 और 45 डिग्री पर, ठीक, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। बीस नंबर का क्वेश्चन है, what is the radius size for long radius elbow. Long radius elbow के लिए जो त्रिज्या का साइज होता है वो रहता है कि डेढ़ टाइम, डेढ़ गुना bore of the pipe, pipe के बोर का डेढ़ गुना रहता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर twenty one number question, what is the name of the jig. Figure में ये जो जिग दिख रहा है इस जिग का नाम क्या है? ये आपका कहलाता है टर्न ओवर जिग, ठीक। ट्वेंटी टू नंबर का क्वेश्चन है, what is the purpose of setting block used in the fixture. Fixture में उपयोग किए जाने वाले सेटिंग ब्लॉक का उद्देश्य क्या है? तो देखिए फिक्सचर में उपयोग किए जाने वाला जो सेटिंग ब्लॉक है उसका उद्देश्य है कि position the fixture and work related to cutter, cutter से संबंधित स्थिरता और काम की स्थिति। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तेईस number question, what is the colour of the aluminium metal. Aluminium धातु का रंग क्या है? तो एल्युमिनियम धातु का जो रंग है वह व्हाइटिश ग्रे है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, व्हाइटिश ग्रे। चौबीस number question, what is the name of the part mark as X in the belt drive. ये जो बेल्ट ड्राइव है इसमें जो यक्स पार्ट दर्शाया गया है ये आपका जैकी पुल्ली कहलाता है, तो जैकी पुल्ली यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number D. Twenty five number का क्वेश्चन है, which gear run more silently. कौन सा गियर बहुत शांति से चलता है? तो जो हेलिकल गियर होता है यह शांति से चलता है, ठीक। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, which ore produces lead metal. किस अयस्क से सीसा धातु उत्पन्न होता है? तो देखिए सीसा धातु जो उत्पन्न होता है ये होता है गैलेना से। गैलेना का जो अयस्क होता है वह पीबीएस है, ठीक। तो गैलेना जो होता है हमारा वह पीबीएस। अब देखिए पीबी जो होता है हमारा लेड होता है पीबी, तो गैलेना से हम लोग प्राप्त करते हैं। बॉक्साइट जो है हमारा एल्युमिनियम का है। बॉक्साइट क्या है? एल से हम लोग एल्युमिनियम प्राप्त करते हैं, तो एल टू ओ थ्री होता है बॉक्साइट का। पायराइट क्या होता है? एफ ई एस टू होता है पायराइट, इससे लोहा निकाला जाता है।
सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, which is the imaginary circle on two mating gear. दो मेटिंग गियरों पर काल्पनिक सर्कल कौन सा होता है? ये होता है आपका pitch circle, option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, which energy is converted in hydraulic pump. Hydraulic pump में किस ऊर्जा को परिवर्तित किया जाता है? तो हाइड्रोलिक पंप जो होता है वो क्या करता है कि जो मैकेनिकल एनर्जी होता है उसको हाइड्रोलिक एनर्जी यानी कि जल ऊर्जा में बदलता है। अब देखिए ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as X in compressor. Compressor में यक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है वो कौन सा है? यहाँ पर देखिए यक्स भाग, यहाँ पर एक तो साफ दिख नहीं रहा है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसे हम जो थोड़ा जूम भी कर दिए लेकिन फिर भी ये दिख नहीं रहा है, लेकिन आप लोग इसे जरूर याद करिएगा क्योंकि सेम क्वेश्चन आपसे रिपीट होंगे एग्जाम में, ठीक। तो आओ प्रेशर गेज यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तीस नंबर क्वेश्चन है, what is the unit of pressure in SI unit. SI unit में प्रेशर की इकाई क्या होती है? तो भार का किलोग्राम होता है, ये होता है हमारा जो पास्कल है इसी का एसआई यूनिट है प्रेशर यानी कि दाब का। तो दाब का जो इकाई होता है वह हमारा पास्कल होता है, ठीक। मीटर जो है ये हमारा दूरी यानी कि लंबाई का है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर इकतीस नंबर क्वेश्चन है, which law states that the pressure exerted on a liquid is transmitted equally in all the directions. किस नियम में कहा गया है कि एक तरल पर डाला गया दबाव सभी दिशाओं में समान रूप से प्रसारित होता है? तो ये आपका रहता है पास्कल लॉ, ठीक, पास्कल का नियम। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, which valve is an orifice or restrictor in hydraulic system. Hydraulic system में कौन सा वाल्व ऑरिफिस एवं रेस्ट्रिक्टर है? तो ये आपका है flow control valve. Flow control valve option number A यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as the X. X के रूप में जो चिन्हित भाग है वो कौन सा है? तो ये आपका कहलाता है आपका सेंट्रीफ्यूगल वेट। ये जो भाग है आपका सेंट्रीफ्यूगल वेट है, ठीक। अब देखिए चौंतीस number question, what is the ratio of soluble oil added to water to get non corrosive effect. गैर संक्षारण प्रभाव प्राप्त करने के लिए पानी में घुलनशील तेल का अनुपात क्या होता है? तो ये होता है वन ट्वेंटी के रेशियो में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा। यहाँ पर देखिए इन लोगों को पता नहीं निम्मी वाले ये क्या करते हैं। यहाँ पर देखिए लड़के ने जो आंसर लगाया है डी आंसर लगाया है और राइट आंसर भी यहाँ पर डी दिया गया है, फिर भी पता नहीं इन लोगों ने क्यों रॉन्ग लिखा है, ठीक। ये पता नहीं क्या लोचा है, इन लोगों को सही करना चाहिए था क्योंकि देखिए जो मार्क किया है स्टूडेंट ने वह डी है और राइट आंसर भी यहाँ पर डी है, तो यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। इस तरह से देखिए यहाँ पर जैसे यहाँ पर स्टूडेंट ने सी मार्क लगाया है तो सी मार्क राइट है तो इस, इसको ग्रीन कर देना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर इन्होंने रेड ही रखा। हो सकता है इसका काउंटिंग ना किया गया हो।
देखिए यहाँ पर थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, which property states that the temperature of the lubricants is able to flow freely which while poured. कौन सा गुण यह बताता है कि स्नेह का तापमान डालते समय स्वतंत्र रूप से प्रवाह करने में सक्षम है? ये आपका पोर पॉइंट। ठीक, thirty six number question, what is the main advantage of toothed chain drive. दांतेदार चेन ड्राइव का मुख्य लाभ क्या होता है? तो ये होता है आपका provide noiseless and uniform drive, शांत और यूनिफॉर्म ड्राइव प्राप्त करना। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, which material is use to make block spirit level. Block spirit level बनाने के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है? जिसके लिए किया जाता है स्ट्रेस फ्री कास्ट आयरन और स्टील, तनाव मुक्त कास्ट आयरन या स्टील का प्रयोग किया जाता है। Thirty eight number question, what is the purpose of hydraulic floor crane. Hydraulic crane का उद्देश्य क्या है? तो इसका जो उद्देश्य है used on lever to lift और लेड हैवी लोड्स, भारी भार उठाने या संचालन करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। Thirty nine number question, what is the name of the foundation bolt. Foundation bolt का नाम क्या है? तो रैग राग बोल्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चालीस number question, why foundation bolt are essential to machines. मशीनों के लिए फाउंडेशन बोल्ट क्यों आवश्यक होते हैं? ये होते हैं होल्ड मशीन फर्मिलरली, फर्मिले यानी कि मशीन को मजबूती से पकड़ें के लिए हम लोग यूज करते हैं। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, अब देखिए यहाँ पर हमारा ये चालू हो गया वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का। What is the direction of frictional force against a motional object. किसी गतिपरक वस्तु के विरुद्ध घर्षण बल की दिशा क्या होती है? ये होता है अपोजिट टू द ऑब्जेक्ट, वस्तु के सामने यहाँ पर दिया गया है, ठीक। वस्तु के अपोजिट टू द डायरेक्शन यानी कि वस्तु के विपरीत होना चाहिए, बट इन्होंने सामने दिया है, कोई बात नहीं। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, which depends on the frictional force. घर्षण बल पर कौन सा कार्य करता है यानी घर्षण बल किस पर निर्भर करता है? तो देखिए जो घर्षण बल होता है यह कॉन्टैक्ट सरफेस यानी कि संपर्क सतह पर निर्भर करता है। तिरालीस नंबर क्वेश्चन है कि which lubrication system is provided with a ring oiler to splash lube oil continuously around the part. कौन सा स्नेहन प्रणाली एक अंगूठी तेल के साथ प्रदान की जाती है कि सभी भागों के आसपास लगातार लूब तेल रहता है? यह आपका रहता है splash splash feed system, splash feed प्रणाली करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, what is the force required to move a twenty K G object with a coefficient of friction is zero point two four. Zero दशमलव दो चार के घर्षण गुणांक के साथ बीस के जी वस्तु को ले जाने के लिए आवश्यक बल क्या होगा? तो देखिए बल एफ इक्वल टू होता है आपका म्यू इंटू आर. म्यू क्या है आपका घर्षण गुणांक है, आर जो है आपका नॉर्मल रिएक्शन है। तो म्यू का मान यहाँ पर जीरो दशमलव दो चार दिया है, गुणे करेंगे यहाँ पर बीस यहाँ पर रखेंगे तो बीस गुणे जीरो दशमलव दो चार करेंगे तो यहाँ पर चार दशमलव आठ ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Forty five number question, what is the name of the point at which all the weight of the body concerned. उस बिंदु का नाम क्या है जिस पर शरीर के सभी भार केंद्रित होते हैं? तो आपका कहलाता है सेंटर ऑफ ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण का केंद्र कहलाता है, जिस पर कि बॉडी का सारा का सारा वेट निर्भर करता है एक ही जगह पर।
छियालीस नंबर क्वेश्चन है, which one of the following geometrical shape centre of gravity lies from its base is one third of the its height. कह रहा है उस ज्यामितीय आकृति का गुरुत्वाकर्षण केंद्र जिसके आधार से एक बटा तीन ऊंचाई पर स्थित होता है कौन सा होता है। देखिए जो हमारा त्रिभुज होता है इससे अगर हम लोग नीचे से करें तो इसका जो हाइट अगर हम एच मान लेते हैं तो यहाँ पर ये जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी आता है इसका एच बाई थ्री पर आता है, ठीक। और जो शंकु रहता है ये हमारा एच बाई फोर पर आता है, ठीक। स्क्वायर जो रहता है, स्क्वायर के देखिए यहाँ पर जो भी स्क्वायर या वर्ग रहता है इसका जो कटान बिंदु होता है विकर्णों का, इस पर निर्भर करता है, ठीक, वहाँ पर उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है। सैंतालीस number question, what is the name called biggest chord of the circle. चक्र का सबसे बड़ा चाप क्या कहलाता है? क्या कहलाता है आपका डायामीटर यानी कि व्यास। अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन है, what is the length of arc of the sector whose radius is 15 centimetre and the intended angle is 30 degree. उस सेक्टर के चाप की लंबाई क्या है जिसकी त्रिज्या 15 सेंटीमीटर है और अभिप्रेत एंगल 30 डिग्री है, ये आपका है सात दशमलव आठ पाँच सेंटीमीटर। देखिए 49 नंबर का क्वेश्चन है, what is the value of one by A का पावर एम। तो देखिए वन बाई ए का पावर एम अगर है, इसको जब ए का पावर हम ऊपर लेकर जाएंगे तो ए का पावर माइनस एम हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, बी। पचास नंबर क्वेश्चन है, which is equal to A plus B का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर। अब देखिए ए प्लस बी यहाँ पर दिया है, आप इसको एक्स मानेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस ए माइनस बी को आपको वाई मान लीजिए तो वाई स्क्वायर। अब आपको पता होगा x square minus square equal to होता है एक्स माइनस वाई, एक क्वेश्चन में होता है एक्स प्लस वाई। अब एक्स और वाई जो माने हैं आप इसका मान रखेंगे तो यहाँ पर आपका आ जाएगा फोर ए बी, कट पीट के आ जाएगा आपका फोर ए बी। इक्यावन number question, what is the value of A B if A plus B का whole square equal to thirty six, A minus B का होल स्क्वायर इक्वल टू चौबीस। इसको आप पार्ट पार्ट में हल करेंगे तो ये आपका सॉल्व हो जाएगा। जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर इक्वल टू चौबीस रख दीजिए, आप एक ही क्वेश्चन बना लीजिएगा। फिर छत्तीस छत्तीस इंटू ए माइनस बी का होल स्क्वायर इक्वल टू चौबीस कर देंगे तो ये आपका दो इक्वेशन बन जाएगा। अब दोनों इक्वेशन को आप लोग जब सॉल्व कर लेंगे तो ए और बी का मान आ जाएगा आपका। यहाँ पर इसको जब सॉल्व करेंगे तो ए इंटू बी का मान पूछा है तो आप ए का मान निकाल लेंगे और बी का मान, फिर दोनों का गुणा कर देंगे तो आपका तीन आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, what is the ratio between the change in dimension to its original dimension of the substance. किसी वस्तु के आयाम में परिवर्तन और मूल आयाम के अनुपात को क्या कहते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं स्ट्रेन यानी कि विकृति बोलते हैं। फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, what is the ratio between ultimate stress to working stress. उच्चतम प्रतिबल से कार्यकारी प्रतिबल का अनुपात क्या कहलाता है, तो क्या कहलाता है हमारा फैक्टर ऑफ सेफ्टी, सुरक्षा गुणांक। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टी फोर नंबर का क्वेश्चन है, what is the process of heat treatment. ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया क्या है, तो ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया है कि the process of heating and cooling to change the structure and property. संरचना और गुणों को बदलने के लिए हीटिंग और कूलिंग करने की प्रक्रिया हीट ट्रीटमेंट यानी कि ऊष्मा उपचार कहलाता है।
55 नंबर क्वेश्चन है, what are the various stage of heat treatment. ऊष्मा उपचार के विभिन्न चरण क्या हैं? तो देखिए ऊष्मा उपचार के जो विभिन्न चरण हैं वह हीटिंग, सोकिंग और क्विंचिंग है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब 56 नंबर क्वेश्चन है, what is the profit, लाभ क्या है? तो लाभ है आपका, लाभ इक्वल टू होता है selling price minus cost price. विक्रय मूल्य में से हम लोग क्रय मूल्य घटा दें तो हमारा लाभ निकल कर आ जाता है। 57 नंबर क्वेश्चन है, how the year is denoted in simple interest calculation. साधारण ब्याज में साल को कैसे दर्शाया जाता है? तो साधारण साल को जो यहाँ पर ब्याज में जो हम लोग साल को दर्शाते हैं, ईयर को स्मॉल एन से दर्शाते हैं। 58 नंबर क्वेश्चन है, what is the matured amount for the deposit of R S five thousand and the simple interest earned for R S five hundred. मिश्र धन कितना प्राप्त होगा यदि पाँच हज़ार रुपये जमा किया जाता है और पाँच सौ ब्याज मिलता है? तो देखिए पाँच हज़ार जमा किए और पाँच सौ रुपये ब्याज मिला तो टोटल जो हमको मिलेगा वो हमारा पचपन सौ मिलेगा, क्योंकि पाँच हज़ार हमारा मूलधन था, पाँच सौ एक्स्ट्रा मिला है तो टोटल पचपन सौ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 59 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the booklet the rates of various term are indicated. पुस्तिका का नाम क्या है जिसमें विभिन्न दरों का संकेत दिया जाता है, वो हमारा कहलाता है प्राइस कैटलॉग, मूल्य सूची। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर साठ नंबर का क्वेश्चन कि what is the under estimate, अनुमान के तहत क्या है? तो अनुमान के तहत है an estimation estimate is fell short of the actual estimation, जब अनुमान वास्तविक अनुमान से कम हो, ठीक, यही यही होता है अनुमान के तहत, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यही था हमारा ITI fitter 2nd year का पिछले साल का पेपर। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और भी हमने जो भी क्लासेज ली हैं, मास्टर क्लासेज ली हैं फिटर के, जो कि कंपटीशन एग्जाम के लिए, उससे भी अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप उसे जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। बाकी कुछ क्लासेज हमने आपका Employability Skills का भी लिया है, तो आप लोग उसे देखना चाहते हैं तो उसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.